Hi everyone, welcome back again to my channel Replenish Education and I hope you are doing good. So guys, आज बात करते हैं इस वीडियो में state University Recuritment की, जहां assistant professor, associate professor, professor की पोस्ट है। इसके अलावा भी गाइस कुछ पोस्ट रहेंगी जिसके रिगार्डिंग हम बात करेंगे। बेसिकली यहाँ पर जो वैकेंसीज़ हैं ये दो पार्ट में डिवाइडेड है, part A and part B. Part A में सारी वैकेंसीज़ हैं जिसमें ऑनलाइन एप्लीकेशन करके लिखा हुआ है और पार्ट बी में ऑफलाइन एप्लीकेशन करके मेंशन किया हुआ है। सो यहाँ पर बहुत अच्छी रिक्रूटमेंट रिलीज़ हुई है और बहुत सारे सब्जेक्ट्स रहेंगे। जान लेते हैं कि किस यूनिवर्सिटी से आपकी वैकेंसीज़ हैं, कौन कौन से सब्जेक्ट्स रहेंगे, लास्ट डेट क्या है, फीस स्ट्रक्चर की क्या डिमांड है, हर चीज़ इस वीडियो में हम जान लेंगे। अगर आपने मेरी पुरानी वीडियोस नहीं देखी हैं तो पुरानी वीडियोस की प्लेलिस्ट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा और इस नोटिफिकेशन का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ही मिल जाएगा। सो ये वीडियो आप लोग लास्ट तक रन करना सारी, ताकि आपको डिटेल्स क्लियर हो जाए। सो चेक कर लेते हैं गाइज ये वैकेंसीज में सब्जेक्ट्स कौन कौन से रहेंगे। सबसे पहले मैं आपको डिटेल्स बता देती हूँ वैकेंसीज कहाँ से ये रिलीज़ हुई है। ये वैकेंसी है university of Jammu. Advertisement notice जो है यहाँ पर मेंशन किया हुआ है। Online offline applications complete in all respect, सारे के सारे यहाँ पर है। लास्ट डेट बताया हुआ है 30 सितंबर तक आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। पार्ट ए में बताया है, जैसे मैंने आपको बताया था कि ऑनलाइन एप्लीकेशंस बताया है। बायोटेक्नोलॉजी में वैकेंसी है associate professor and associate professor दोनों में ही। बॉटनी में वैकेंसी है प्रोफेसर, एसोसिएट एंड असिस्टेंट, सिर्फ यहाँ पर साइंस साइड के नहीं दूसरे सब्जेक्ट्स भी हैं वैकेंसी के लिए। बुद्धिस्ट स्टडीज़ में वैकेंसी है associate professor and assistant professor के लिए। Centre of history culture Jammu and Ladakh region associate professor की वैकेंसी रहेगी। केमिस्ट्री में वैकेंसी है professor, associate professor and assistant professor की। इसके बाद गाइस कॉमर्स में वैकेंसी है professor, associate as well as assistant की पोस्ट रहेगी। कंप्यूटर साइंस एंड IT में वैकेंसी है प्रोफेसर, associate प्रोफेसर के लिए। इसके बाद है डायरेक्टोरेट ऑफ डिस्टेंस एजुकेशन, तो इनका डिस्टेंस एजुकेशन भी है, तो डिस्टेंस एजुकेशन में वैकेंसीज अच्छी है और अच्छी खासी जॉब होती है डिस्टेंस एजुकेशन में भी। डायरेक्टर की जॉब है, प्रोफेसर की है, associate Professor की है, यहाँ पर स्पेशलाइजेशन इकोनॉमिक्स में मांगी गई है। assistantprofessor में एक और वैकेंसी है यहाँ पर उर्दू में, और assistant Professor एजुकेशन में भी वैकेंसी है। Department of life long learning professor के लिए वैकेंसी है। डोगरी में वैकेंसी है professor, associate professor and assistant professor की पोस्ट रहेगी। धनवंतरी लाइब्रेरी में यहाँ पर वैकेंसी है लाइब्रेरियन की, डिप्टी लाइब्रेरियन की। इकोनॉमिक्स में वैकेंसी है प्रोफेसर, associate प्रोफेसर के लिए। एजुकेशन में गाइस प्रोफेसर में है 2, एसोसिएट में है 2, असिस्टेंट के लिए 1 पोस्ट रहेगी। इलेक्ट्रॉनिक्स में वैकेंसी यहाँ पर एसोसिएट के लिए, इंग्लिश में है आपकी यहाँ पर प्रोफेसर एंड एसोसिएट के लिए। इन्वायरमेंटल साइंस में वैकेंसी है, ज्योग्राफी में है, जूलॉजी में है, हिंदी में वैकेंसी है professor, associate professor and assistant professor के लिए। हिस्ट्री में वैकेंसी है, हिस्ट्री में भी तीनों पोस्ट के लिए रहेंगी। लॉ डिपार्टमेंट में प्रोफेसर, associate Professor के लिए वैकेंसी रहेगी। सो आप देखिए यहाँ पर बहुत बहुत सारे यहाँ पर सब्जेक्ट्स हैं आपके लिए। लाइब्रेरी एंड इंफॉर्मेशन साइंस में associate Professor के लिए है, मैथमेटिक्स में प्रोफेसर, फिजिक्स में प्रोफेसर एंड associate Professor के लिए पोस्ट रिलीज हुई है। Even though number of vacancy थोड़ी सी कम है, बट यहाँ पर सब्जेक्ट्स गाइस बहुत सारे हैं। पॉलिटिकल साइंस में वैकेंसी यहाँ पर रिलीज है प्रोफेसर एंड assistantprofessor के लिए। Psychology, Punjabi, remote sensing and GIS, Sanskrit में भी गाइज यहाँ वैकेंसी है। Sociology, sports and physical education, strategic and regional studies, the business school में वैकेंसी है। उर्दू लैंग्वेज में है, जूलॉजी में है। सो यहाँ पर देखिए कि यहाँ पर टोटल 35 तो सब्जेक्ट्स हैं और फिर यहाँ पर कैटेगराइज किया हुआ है professor, associate and assistant professor की पोस्ट। तो आप इसमें डेफिनेटली अप्लाई कर सकते हैं जो भी आपका अगर क्राइटेरिया फुलफिल करते हैं तो। जान लेंगे वैसे इस वीडियो में अदर डिटेल्स भी। ऑफ साइट कैंपस भी है यहाँ पर, आप देख सकते हैं कैंपस के रिगार्डिंग भी यहाँ पर, और फिर कैटेगरी वाइज पोस्ट भी क्लासीफाई किया हुआ है कुछ, तो यहाँ पर अलग अलग कैंपस के रिगार्डिंग भी इंफॉर्मेशन दी हुई है। अब आप चेक कर सकते हैं क्वालिफिकेशन, इसको स्क्रॉल डाउन करके प्रोफेसर के लिए, associate Professor के लिए एंड assistantprofessor के लिए। मैं अगर इस वीडियो में बताऊंगी तो वीडियो थोड़ी सी लेंदी हो जाएगी क्योंकि अभी हमने ऑफलाइन जो रिक्रूटमेंट है उसको भी कवर अप करना है। सो यहाँ पर क्वालिफिकेशन में गाइस चेंज नहीं हुआ है 2018 के अकॉर्डिंग जो यूजीसी रेगुलेशन है उसमें जो आपकी क्वालिफिकेशन बताया हुआ है मैंडेटरी वही है, सेम ही एप्लीकेबल होगी और सैलरी स्केल भी वो यूजीसी यहाँ पर पे स्केल 10th के अकॉर्डिंग यहाँ पर एप्लीकेबल रहेगा। और यहाँ पर चेक कर सकते हैं इंपॉर्टेंट डेट्स मैं आपको बता चुकी हूँ। नोटिफिकेशन में 1 सितंबर से इसकी एप्लीकेशन स्टार्ट हो चुकी है, 30 सितंबर तक इसकी एप्लीकेशन रहेगी। गाइज इसके जनरल इंस्ट्रक्शन में कुछ चीज़ें मेंशन की हुई है जो मैं आपको पहले ही बता देती हूँ कि शॉर्ट लिस्टिंग क्राइटेरिया बताया है कि अगर नंबर ऑफ कैंडिडेट्स बहुत ज़्यादा हो जाते हैं तो आपका वहाँ पर step wise short listing criteria भी बना सकते हैं वो। बेसिकली आपको API score के अकॉर्डिंग तो शॉर्ट लिस्ट किया ही जाएगा और मे भी चांसेस हैं कि कुछ आपका इंटरव्यू या फिर रिटन टेस्ट के बेसिस पर भी आपको शॉर्ट लिस्ट किया जाए इंटरव्यू के लिए। वो भी मैं दिखा देती हूँ कि कहाँ पर इन्होंने मेंशन किया हुआ है। ये कंडीशंस आप चेक कर सकते हैं कि कंडीशंस में क्या क्या है कि आपको साइट विजिट करनी है, अप्लाई करने से पहले सारी नोटिफिकेशन जान लेनी है because इसके बाद में मॉडिफिकेशन आप नहीं कर पाएंगे। सो इम्पॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन भी मैं आपको बता देती हूँ कि ये यहाँ पर ये पॉइंट मेंशन किया हुआ है 13th में जो मैं आपको बता रही थी कि यहाँ पर अगर आपके पास एप्लीकेशन जो नंबर ऑफ एप्लीकेशन है अगर आपके पास ज़्यादा होती है तो यूनिवर्सिटी के पास राइट है कि इसको क्या कर सकें, मॉडिफाई कर सकते हैं, चेंजेस कर सकें।
Plus shortlisting of the applicant shall be made on the basis of criteria to be fixed by the university before the interview. और यहाँ पर जो कैंडिडेट्स को शॉर्टलिस्टिंग क्राइटेरिया रह सकता है मेंशन भी किया हुआ है कि may be by API scores के थ्रू और या फिर चांसेस है रिटन टेस्ट भी कंडक्ट कराने के लिए, बाकी ये श्योरिटी नहीं है। और इसके रिगार्डिंग इंटरव्यू लेटर्स बताया है कि आपको ईमेल के थ्रू आपको इन्फॉर्मेशन दे दी जाएगी अगर आप शॉर्टलिस्ट होते हैं तो, या इंटरव्यू के लिए कॉल अगर आपको आती है तो। प्लस इसको देखेंगे तो यहाँ पर बताया है कि सैलरी स्केल के साथ साथ आपको अदर अलाउंसेस भी मिलेंगे जो भी गवर्नमेंट के रूल्स के अकॉर्डिंग रहती है। कैंडिडेट्स को जिनको सेलेक्ट किया जाएगा उनका प्रोबेशन पीरियड रहेगा 1 से 2 साल तक का। तो यहाँ पर डिपेंड करता है इस कमेटी के ऊपर, जो भी सिलेक्शन कमेटी रहेगी उसके रिगार्डिंग इन्फॉर्मेशन आपको बाद में भी मिल जाएगी। प्लस कोई भी TA DA नहीं दिया जाएगा इंटरव्यू के लिए अगर कॉल आती है तो, इंटरव्यू के लिए अगर आप जाते हैं तो। और इसको स्क्रॉल डाउन करके देखें तो जनरल इंस्ट्रक्शंस में बताया है इन्फॉर्मेशन की ये वैकेंसी कुछ इन्फॉर्मेशन पहले भी निकली थी, अगर उन्होंने आपने पहले अप्लाई किया है तो दोबारा से आपको अप्लाई करना होगा, बट आपकी एप्लीकेशन फ़ी आपको दोबारा नहीं देनी है। अब जो करंट में आपकी फ़ीस है वो है 1610, 1610 रुपीज़ यहाँ पर फ़ी रहेगी। और the fee once paid will not be refunded और रीएडजस्ट नहीं कर सकते हैं। जो भी PWD candidates हैं उनको एग्जाम्प्ट किया गया है फ़ी पे करने से। प्लस अगर आप ऑनलाइन अप्लाई करते हैं, अप्लाई करने के बाद आपके जो डॉक्यूमेंट्स है वो आपको प्रिंट आउट निकालना है, इंटरव्यू में भी लेके आना है। प्लस आपको इनके जो एड्रेस है इन्होंने मेंशन किया है यहाँ पर भी पहुँचा देने हैं 15 ऑफ अक्टूबर से पहले पहले। हार्ड कॉपीज़ की डेट यहाँ पर बताया है। प्लस हार्ड कॉपीज़ जो आप इंफॉर्मेशन दिया है कि हार्ड कॉपीज़ जो आप देंगे तो डॉक्यूमेंट्स उसमें क्या क्या लगाने हैं, प्रिंट आउट तो ये लगाना ही है, इसके अलावा भी आपके कुछ फी जो डॉक्यूमेंट्स रहेंगे वो भी है। लाइक अगर प्रोफेसर के लिए करते हैं तो स्टैम्प ड्यूटी भी यहाँ पर रहेगी, यहाँ पर पोस्टेज स्टैम्प जो रहेगा 50 रुपीज़ का, एसोसिएट के लिए भी यहाँ पर 50 रुपीज़ का रहेगा और असिस्टेंट के लिए भी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये प्रोफेसर पोस्ट के अकॉर्डिंग यहाँ पर क्लासीफाई करके दिया हुआ है कि क्या क्या डॉक्यूमेंट्स प्लस क्या क्या आपको पोस्टेज स्टैम्प लगा के भेजनी होगी। पार्ट बी जो मैं आपको बताना चाह रही हूँ अभी ऑफलाइन एप्लीकेशंस के रिगार्डिंग पंडित दीनदयाल उपाध्याय चेयर, और यहाँ पर एकेडमिक लेवल 14 के अकॉर्डिंग यहाँ पर सैलरी स्केल मिलने वाला है। पोस्ट मैं आपको बता देती हूँ, number name of post chair professor Pandit Deendayal Upadhyay chair, qualification यहाँ पर मेंशन किए हुई है और यहाँ पर एरिया ऑफ स्टडीज़ भी बताया है कि socio economic thought and integral humanism में यहाँ पर स्टडी होनी चाहिए। एज बताया है 55 से 70 की एज होनी चाहिए। स्केल ऑफ पे आपकी जो आपकी प्रोफेसर की रहती है उसके अकॉर्डिंग मिलेगा। पीरियड ऑफ अपॉइंटमेंट यहाँ पर बताया है 5 ईयर्स, ये इसकी पोस्ट के लिए यहाँ इंफॉर्मेशन है स्पेसिफिकली। बाकी जो ऊपर मैंने बताया है वो परमानेंट पोस्ट के लिए ही है।
और यहाँ पर भी आपको ये सेल्फ डॉक्यूमेंट्स जो भी है सब चीज़ें आपको देना है। ऑफलाइन यहाँ पर एप्लीकेशन रहेगी। कंडीशंस आप इसमें चेक कर सकते हैं, इसकी कंडीशन सिमिलर ही है जैसी मैंने आपको बताई है। डॉक्यूमेंट्स जो आपको अटैच करने होंगे ये एनेक्सर ए एंड बी वगैरह में ये लगा के देते हैं, तो यहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं और अटैच कर सकते हैं। सो अब चलते हैं गाइज इनके पोर्टल पर। फ्रेंड्स, ये इनका पोर्टल है jammuuniversity.ac.in और इस पेज को करेंगे स्क्रॉल डाउन तो नोटिफिकेशन आपको टीचिंग स्टाफ में आपको विजिबल है। Online offline applications invited for various teaching positions, click here to apply online. अगर आप यहाँ तक क्लिक करते हैं तो नोटिफिकेशन ओपन हो जाएगा और ये डार्क जो बोल्ड वाला है तो click here to apply online इसके ऊपर प्रेस करेंगे तो यहाँ से आपका जैसे आपको अप्लाई करना है वो पेज ओपन हो जाएगा। और आप ईमेल आईडी कंफर्म करेंगे, पासवर्ड उसको कंफर्म करेंगे, मोबाइल और इसके बाद वेरिफिकेशन कोड डाल देंगे और यहाँ से आपका पेज हो जाएगा रजिस्टर। रजिस्टर करने के बाद दोबारा से लॉगिन करेंगे, अपनी डिटेल्स एंटर करेंगे एंड that's it, आपका फॉर्म फिल हो जाएगा। फॉर्म फिल होने के बाद गाइज याद रखिएगा कि हार्ड कॉपीज़ भी आपको शेयर करनी है। सो I really hope ये इन्फॉर्मेशन आपको क्लियर हो गई है। मैंने अपनी तरफ से पूरी ट्राई किया है सारी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आपको प्रोवाइड करने की। अगर इसके अलावा भी आपको कोई इन्फॉर्मेशन चाहिए होती है तो आप सजेशन दे सकते हैं कमेंट बॉक्स में। प्लस इस नोटिफिकेशन में इन्होंने एक चीज़ और बताई है कि अगर कोई भी टेक्निकल एरर आपको होता है तो इनका मेल आईडी भी दिया हुआ है, कॉन्टैक्ट नंबर भी दिया हुआ है, तो वहाँ से आप इनसे डिस्कस कर सकते हैं। So guys please subscribe my channel, like my video. So guys thank you and have a nice day.